ओम नमः शिवाय। प्रिय दर्शकों, इस वीडियो में हम उपस्थित हैं 2022 का वार्षिक राशिफल लेकर के, जो कुंभ लग्न या कुंभ राशि आपकी है तो उस आपके लिए उपयोगी रहने वाला है। तो प्राथमिकता आपको कुंभ लग्न को देना है और दूसरे नंबर पे कुंभ राशि को। यदि आपका इसमें से कोई एक है, अर्थात लग्न कुंभ है और राशि कोई और है, तो उस जैसे मान लीजिए मिथुन राशि लग्न है, राशि कुंभ है, तो आप मिथुन वाली भी वीडियो देख लें और इन दोनों के एवरेज फल को ले लें, यदि केवल गोचर पर निर्भर हैं तो। और उसके बाद भी गोचर का सटीक फलादेश अष्टक वर्ग का भी इसमें ध्यान अवश्य रखना चाहिए। और ये ध्यान रखिए, इन सब के बाद भी दशा, अंतर्दशा और प्रत्यंतर दशा अंतिम रिजल्ट देती है। तो ये एक सामान्य फलादेश के रहेगा जो गुरु, राहु, केतु तथा शनि के ऊपर निर्भर रहने वाला है ये फलादेश। साथ में सूर्य को भी हम इसमें कंसिडर करके रखने वाले हैं। शेष तो मासिक राशिफल भी बैरी करेगा, जिसमें तीन ग्रह जो हैं बुध, शुक्र और मंगल, वो छूट जाते हैं। तो सर्वप्रथम हम देख लें कि ये जो वार्षिक राशिफल आपके ऊपर जो ढैया चल रही है ढाई सालों से, तो उसमें बहुत बड़ी आपको राहत मिलने वाली है। वो कैसे? क्योंकि विगत में आप गुरु और शनि दोनों से परेशान नहीं हैं, इधर आपके आपके परेशानी बहुत हद तक समाप्त हो जाएगी, क्योंकि राशि स्वामी शनि, लग्नेश शनि दोनों बारहवें भाव से हट करके मकर राशि को छोड़ करके कुंभ राशि में आ जाएंगे। और कब आएंगे? तो 29 अप्रैल को शनिदेव आएंगे। इसके पहले इसी 19 जनवरी को शनिदेव अस्त हो जाएंगे और 12 फरवरी तक अस्त रहेंगे। गुरुदेव की राशि परिवर्तित होगी और वो आपके जो कुंभ में गोचर आप देख रहे हैं वो भी बहुत अच्छा नहीं माना जाता है, तो भी वो 14 अप्रैल को वो राशि परिवर्तन करके धन भाव में चले आएंगे। और ये आपके लगन के लिए ये धनेश और लाभेश दोनों हैं, तो आप समझ सकते हैं धनेश और लाभेश का सीधा संबंध होता है, तो महाधनी का योग बनता है। धनेश लाभेश में जाए अथवा लाभेश धन भाव में आए, तो इसका ये अर्थ होगा कि लाभ की भी बड़ी अच्छी स्थिति होगी, लाभ आएगा भी और धन संचय भी होगा। साथ में गुरु अपनी राशि में आएंगे तो गुरु के कारकत्वों की वृद्धि भी रहेगी, जो इधर कुछ दिनों से गुरु बराबर पाप प्रभाव में चल रहे हैं। तो यह वर्ष आपके लिए भी साढ़े साती में बहुत ही अधिक राहत प्रदान करने वाला रहेगा। तो ऐसे गुरु की राशि परिवर्तन आएगी तो और भी उसका डिटेल से वीडियो बना करके देंगे। 17 मार्च को राहु को राहु और केतु का राशि परिवर्तन हो जाएगा। राहु वृषभ राशि को छोड़ करके मेष राशि अर्थात तीसरे भाव में चले जाएंगे और केतु आठ ये दसम भाव को छोड़ करके और सात और तुला राशि में चले आएंगे आपके नवम भाव में। तो ये स्थिति ग्रहों की रहने वाली है। अब देखते हैं कैसा रहेगा। ये जो जनवरी माह का मासिक राशिफल को लेके चलें तो सर्वप्रथम आपको इसमें विशेष सावधानी रखने की आवश्यक है, क्योंकि 19 जनवरी को शनिदेव अस्त हो रहे हैं। तो 19 जनवरी को अस्त हो रहे हैं, उससे पहले भी धन हानि के योग रहेंगे। गुरु लग्न में ही हैं तो यात्राओं का योग बना रहेगा, लेकिन संतान आदि से अच्छी रहेगी। आमदनी के स्रोत आपके लिए बने रहेंगे और शुक्र के गोचर अच्छे हैं तो ये आपके लिए शुक्र योग कारक बन जाते हैं, तो सुख आदि की भी स्थिति ठीक ठाक रहेगी। माता जी के स्वास्थ्य को अभी भी लेकर के सावधान रहने की आवश्यकता रहेगी माह के अंत में भी। और इस माह में भाग्य का आपको साथ मिलता रहेगा। पिताजी का स्वास्थ्य अमूमन इस समय ठीक रहने वाला रहेगा। तो जनवरी माह में कोई बहुत बड़ा जो है कार्य क्षेत्र में भी झगड़े झंझट से बच के रखना है, क्योंकि मंगल केतु का वहीं विस्फोटक योग बना हुआ है, तो वहाँ से यदि बहस वगैरह से बच जाएंगे, झगड़े झंझट से बच जाएंगे तो कोई विशेष परेशानी नहीं है। माता जी की तबीयत थोड़ी भी परेशान बिगड़ती है तो अवश्य आपको हॉस्पिटलाइज करा करके दवा वगैरह तुरंत कराने की ज़रूरत अभी भी बनी रहेगी। और माह के धन की हानि का भी योग रहेगा, जो यात्राओं पे जा सकता है, जो गुरु के कारण रहेगा। धन का अत्यंत व्यय या नाश बना रहेगा, संचित धन का, लेकिन आमदनी होती रहेगी, इसलिए कोई बहुत अधिक परेशानी नहीं रखनी है। सावधानी आपको रखनी है स्वास्थ्य के प्रति। ज्वर नामक रोग हो सकते हैं, क्योंकि सूर्यदेव मकर संक्रांति जब होगी तो पंद्रह के बाद सावधान रहना। पंद्रह तक तो सूर्यदेव यहाँ लाभ भाव में है, धनु राशि में है, तो बहुत अच्छा है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन पंद्रह तारीख के बाद माह के और पंद्रह तारीख से लेकर के और पंद्रह फरवरी तक ये मकर में रहेंगे, और उस समय पंद्रह जनवरी से पंद्रह फरवरी तक अपने स्वास्थ्य को लेकर के भी विशेष सावधान रहना है, धन को लेकर के भी विशेष सावधान रहना है, और सरकारी अधिकारियों से, अपने ऊपर के अधिकारियों से भी विशेष सावधानी आपको अवश्य रखनी चाहिए। अब स्थिति ये है कि 19 जनवरी से 12 फरवरी तक आपके शनिदेव अस्त भी रहेंगे इसी पीरियड में, इसलिए उस समय में आपको शनिदेव के बीज मंत्रों का जाप अवश्य करते रहना चाहिए। और यदि आपकी जन्म कुंडली में शनिदेव अच्छी जगहों पर स्थित हैं और तब उनके आप रतन धारण अवश्य करके रखेंगे। तो उसके लिए नहीं समझ पाते हैं तो हमारी जो डिस्क्रिप्शन है उसमें हमारा नंबर है, कुंडली एनालिसिस करा सकते हैं। कुंडली एनालिसिस की फ़ी लगती है और उसी में व्हाट्सअप नंबर है, वहाँ मैसेज करेंगे और देख लिया जाएगा। अन्य भी वीडियो है उसको जो है देख सकते हैं। अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब अवश्य कर लें, वीडियो को लाइक अवश्य कर देंगे। आइए चलते हैं।
फरवरी माह कैसा रहेगा? 15 फरवरी से 15 मार्च। तो 15 फरवरी से 15 मार्च की स्थिति जब ये आएगी तो 12 फरवरी तो शनिदेव उदय हो जाएंगे, लेकिन रहेंगे अपने से 12 में ही। तो विदेश यात्रा वगैरह करना चाहते हैं तो इस समय योग बनेगा, कर सकते हैं। यात्रा गुरु का भी दिखा रहे हैं और शनि लग्न सपने से 12 में विदेश भाव में ही है, तो उस तरह की स्थिति बन सकती है और आपके स्वास्थ्य में कुछ हद तक तो सुधार आने की स्थिति रहेगी। लेकिन शनि सूर्य फिर चले आएंगे, आपकी कुंभ राशि में गोचर कर रहे होंगे तो धन हानि का योग बना ही रहेगा और व्यर्थ की यात्रा भी हो सकती है। उन यात्राओं से कष्ट की अनुभूति भी होगी। और उस पीरियड में गुरु भी अस्त रहेंगे, तो गुरु के जब अस्त रहने की स्थिति आएगी तो लाभ भी प्रभावित होगा और धन की हानि विशेष होगी। अपने वाणी और अपने क्रोध पे नियंत्रण रखना होगा, नहीं तो विशेष हानि हो जाएगी। और पत्नी के स्वास्थ्य को लेकर के इधर कुंभ तो ठीक रहेगा, पत्नी का स्वास्थ्य इस माह में ठीक रहेगा। मार्च और अप्रैल के बीच में सूर्यदेव मीन राशि में जाएंगे तो उस समय आपको पत्नी के स्वास्थ्य को लेकर के सावधान रहना होगा। आपसे धोखा दे के कोई काम निकलवा सकता है, उस समय भी संचित धन की हानि का योग रहेगा और थोड़ी सी इसके कारण आप परेशानी में रह सकते हैं। लेकिन पुनः गुरु उस समय उदय हो जाएंगे तो लाभ की स्थिति अच्छी हो जाएगी और शनिदेव काफ़ी आगे की ओर अपने लग्न की ओर आ रहे होंगे तो राहत मिलनी शुरू हो जाएगी। 15 मई से लेके जून वाला जो समय रहेगा, तो 15 मई से जून के बीच और 15 मई से जून के बीच इसके बीच 15 अप्रैल से 15 मई के बीच सूर्यदेव का गोचर यहाँ होगा। तो इस समय चली आ रही जो परेशानियाँ थी, खूब धन आएगा और पत्नी का स्वास्थ्य भी ठीक ठाक रहेगा। इस समय जो यात्रा होगी उस यात्रा का लाभ मिलेगा। सरकारी नौकरी वगैरह के लिए प्रयासरत हैं तो वो प्राप्त होने की उम्मीद रहेगी। सरकारी अधिकारियों से कोई आपका काम है तो वो मिलेगा, पिताजी का सहयोग प्राप्त होगा। तो ये स्थिति बहुत अच्छी रहने वाली है। साझेदारों से भी कोई अनबन थी तो वो इधर बन जाएगी, रुका हुआ पैसा है वो भी मिलेगा। तो वो 15 अप्रैल से 15 मई के बीच का समय होगा। 15 मई से 15 जून पुनः सूर्यदेव चौथे भाव में आ जाएंगे और इस भी इस भी यहाँ यहाँ पे रहेंगे तो पुनः ग्रहण वाली स्थिति थोड़ी सी रहेगी, लेकिन सूर्यदेव बलवान रहेंगे। कोई बहुत इस पिताजी के स्वास्थ्य में थोड़ी बहुत भले दिक्कत आ जाए, आपको विशेष परेशानी नहीं होगी। हाँ, पत्नी के स्वास्थ्य में जब ग्रहण के एकदम नज़दीक होगा, 5 डिग्री इधर या उधर, सूर्य जब राहु के नज़दीक आएंगे तो थोड़ी परेशानी हो सकती है। 15 जून से जुलाई सूर्य यहाँ आएंगे मिथुन में और उस समय चित्त में कोप हो सकता है और सब बच्चों से थोड़ी सी अनबन हो सकती है। और इस समय यदि प्रेगनेंसी की स्थिति है जिस जातक को, तो उसको विशेष सावधानी रखनी चाहिए, क्योंकि एवार्सन हो जाने की स्थिति रहेगी या मतलब उस गर्भस्थ शिशु को कुछ नुकसान हो जाने की स्थिति बना सकते हैं सूर्यदेव, तो वहाँ पे आपको सावधान रहने की ज़रूरत रहेगी। और 15 जुलाई से 15 अगस्त ये कर्क राशि में रहेंगे सूर्यदेव। पुनः ये आपके लिए काफ़ी उत्तम समय रहने वाला है। इधर चली आ रही समस्याएं दूर होंगी, धन धन आदि के लिए ठीक है और अच्छा जाएगा माह और सब काम अच्छा बनेगा। प्रतियोगी परीक्षा वगैरह उस समय यदि आप दे रहे होंगे तो सफलता अच्छी मिलने के योग बनेंगे। अगस्त और सितंबर पुनः सूर्यदेव अपनी ही राशि में रहेंगे और विवाह के योग्य जो जातक रहेंगे उनके विवाह के लिए यह माह काफ़ी अनुकूल रहेगा। यहाँ भी जब सूर्य यहाँ बताया था उस समय भी, और आगे चल के बताएंगे जब सूर्य यहाँ आएंगे तब भी, तो उन विवाह का विशेष जब प्रयास करेंगे तो होने की उम्मीद बनी रहेगी, हो जाएगी। 15 सितंबर से 15 अक्टूबर सूर्यदेव कन्या राशि में आएंगे। इस समय आपको विशेष सावधानी रखनी होगी और उस समय स्वास्थ्य को लेकर के ज्वर नामक रोग, ज्वर हो सकते हैं, ज्वर नामक या कोई भी ज्वर हो सकता है, परेशानी हो सकती है, चित्त में परेशानी हो सकती है, सरकारी अधिकारियों से परेशानी हो सकती है। राजा जो लिखा गया है, जो आपका वास है वही अधिकारी है, तो उससे थोड़ा बच के रहना है। अपमान भी थोड़ा सा महसूस हो सकता है, पित्त के प्रकोप हो सकते हैं जिससे ज्वर हो सकता है। 15 अक्टूबर से नवंबर तुला में रहेंगे, नीच राशि में रहेंगे। यहाँ पे यहाँ पे पिताजी के स्वास्थ्य को लेकर के विशेष सावधान रहना चाहिए और सारे कामों में कुछ न कुछ अवरोध रहेगा, इसलिए इस समय आप भाग्य की की हानि है, भाग्य का साथ नहीं मिलेगा, तो उस समय बड़े कार्य करने से आप बचेंगे। उसके बाद से 15 नवंबर से 15 दिसंबर यहाँ सूर्यदेव आ जाएंगे, बल्ले बल्ले होगी और सारे रुके हुए पेंडिंग काम यहाँ करके आपके पूरे होंगे और इच्छित कार्य जो होंगे उसमें सफलता की प्राप्ति होगी। थोड़ा सा माता जी के स्वास्थ्य को लेकर के सावधान रहने की ज़रूरत रहेगी। पुनः 15 दिसंबर से 15 जनवरी वाला जो आएगा तो उसमें 15 दिन का समय सूर्यदेव यहाँ रहेंगे, ये भी बल्ले बल्ले वाला टाइम रहेगा, लाभ प्राप्त होगा सरकारी अधिकारियों से, पिता से, अपने बास से और जो भी अथॉरिटी है आपसे ऊपर वो उन सभी से लाभ की स्थिति आपको प्राप्त होगी। और 15 ये स्थिति रहने वाली है। शुरुआत में तो यही थे जो बताया ही था। तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। बहुत बहुत धन्यवाद। ओम नमः शिवाय।